हेलो मिस्टीजेस आर्मी, I hope you all are doing fine दोस्तों हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं टीवी के बहुत ही जाने माने शो अनुपमा के बारे में ये शो घर घर में लोगों की पहली पसंद बना हुआ है लेकिन क्या आपको पता है अनुपमा सीरिल के स्टार कास्ट की एक दिन की सैलरी कितनी है अगर नहीं तो ये जानने के लिए इस वीडियो को लास तक जरूर देखे तो चलिए दोस्तों बिना देर के शुरू करते हैं अपने आज की वीडियो लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर अब तक आपनी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटा फट सब्सक्राइब कर दीजे ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और मुझे वीडियो बनाने की मॉटिवेशन तो दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं तस्नीम शेक की जो की सीरियल में राखी दवे का रोल कर रही है अगर इनकी परडे सैल्डे की बात करें तो ये एक एपिसोड के 25,000 रुपे लेती है नमबर सेकंड पे हैं अर्विन वेद्य जो की सीरियल में खस्मुक शा का किरदार निभा रहे हैं और अगर इनकी परडे सैल्डे की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का 25,000 रुपे लेती हैं नमबर थ्री पे हैं अर्पना बुच जो की सीरियल में लीला शा का रूल निभा रही है और अगर इनकी परडे सैल्डे की बात करें तो ये एक एपिसोड करने का 27,000 रुपे लेती हैं नमबर फॉर पे हैं निधी शा जो की सीरियल में किंजल का रूल कर रही है और अगर इनकी परडे सैल्डे की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने के 27,000 रुपे लेती हैं नमबर फाइफ पे हैं अंगा भूसले जो की सीरियल में नंदनी का रूल कर रही हैं और अगर इनकी पर्डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने के 26,000 रुपे लेती है नमबर सिक्स पे हैं जस्वीर कौर जो की सीरियल में देविका का रोल कर रही है और अगर इनकी पर्डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने के 30,000 रुपे लेती है नमबर 7 पे हैं मडालशा शर्मा जो की सीरिल में काव्या का रोल कर रही है और अगर इनकी परडे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने के 35,000 रुपे लेती हैं नमबर एट पे हैं सुधांशु पांडे जो की सीरिल में वंडा शाह का रूल कर रहे हैं और अगर इनकी परड़े सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने के 50,000 रुपे लेते हैं नमबर 10 पे हैं पारस कलनावत जो की सीरिल में समर का रूल कर रहे हैं और अगर इनकी परडे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने के 40,000 रुपे लेते हैं नमबर 11 पे हैं आशीश महरोत्रा जो की सीरिल में पारितो शा का किरदान निबा रहे हैं और अगर इनकी परडे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने के 32,000 रुपे लेते हैं नमबर 12 पे हैं मुसकान बामने जो की सीरियल में पाखी शा का किर्दाने भा रही है और अगर इनकी पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने के 27,000 रुपे लेती हैं नमबर 13 पे हैं शेखर शुकला जो की सीरिल में जिगनेश का रूल कर रहे हैं और अगर इनकी पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने के 25,000 रुपे लेते हैं नमबर 14 पे हैं एकता सरेया जो की सीरिल में डॉली का किरदार निबा नहीं है और अगर इनकी पर डे सेलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने के 24,000 रुपे लेती है नमबर 16 पे हैं रुपाली गांगली जो की सीरियल में अनुपमा का रोल कर रही है और अगर इनकी per day salary की बात की जाए तो दोस्तों ये एक एपिसोड करने के 60,000 रुपे लेती है नमबर 15 पे हैं गौरफ खन्ना जिनकी अभी भी नई एंट्री हुई है अनुच कपाड़िया के किरदार में ये एक सीरियल करने के per day के 70,000 रुपे लेते हैं तो दोस्तों आपको हमारे आज की वीडियो कैसी लगी कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताएं मिलते हैं अपनी नेक्स वीडियो में तिल दैन गाड प्लैस यू और थेंक यू